कि five x plus three y equals to पंद्रह, two x y equals to six दिया गया हमें वैल्यू इसकी फाइंड करनी है। कैसे करेंगे? अगर मैं इसका दोनों तरफ़ स्क्वायर करूँ तो इसको लिख सकता हूँ कि five x plus three y का होल स्क्वायर और पंद्रह के स्क्वायर दो सौ पच्चीस। एक फार्मूला आप सभी जानते हो कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus b square plus two a b. दूसरा फार्मूला क्या होता है? ए प्लस बी का होल स्क्वायर का। ये होता है आपका ए प्लस बी का ए माइनस बी का होल स्क्वायर माइनस का फोर ए बी। ठीक है, ये भी फार्मूला आपको याद रखना है। तो हम इसको कर सकते हैं, अगर मैं इसका स्क्वायर करूँ तो इसको लिख सकता हूँ कि five x minus three y का होल स्क्वायर और प्लस का ये कितना हो जाएगा? पाँच पंद्रह और गुना चार, साठ एक्स वाई। अब देखो यहाँ पर टू एक्स वाई है, अब लेकिन यहाँ पर क्या आएगा? Four into five x into three x, यानी कि पंद्रह एक्स वाई, ठीक है। अब देखो यहाँ पर चार एक्स वाई है पहले से, यहाँ पर टू एक्स वाई की वैल्यू छः है तो चार एक्स वाई बनाने के लिए यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि फोर एक्स वाई की वैल्यू बारह आ जाएगा। तो सिंपल हम यहाँ से क्या करेंगे, बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये कितना दो सौ पच्चीस के बराबर है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि five x minus three y का होल स्क्वायर इक्वल्स टू पंद्रह चौका साठ, ओ फोर का ही वैल्यू आया है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, फोर का ही वैल्यू हमें यहाँ से निकाला है ना बारह, तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, पंद्रह इंटू बारह इक्वल्स टू दो सौ पच्चीस। तो पंद्रह और बारह कितने होते हैं एक सौ अस्सी, और दो सौ पच्चीस में से हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे एक सौ अस्सी, तो ये कितना हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव। अब यहाँ से हम स्क्वायर तो इसको रिमूव करेंगे तो यहाँ से रूट चढ़ाएंगे, यानी कि कह सकते हैं कि five x minus three y equals to square root of forty five, और इसको मैं लिख सकता हूँ कि थ्री रूट फाइव। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कितना आएगा, five x minus three y की वैल्यू थ्री रूट फाइव।